Hey guys, welcome to cricket kagaj में आप लोग को स्वागत है। तो आज देखने वाले हैं, अभी जो देखने वाले हैं DT women versus KP women. तो आज जो है KP DT women's versus KP women's का जो मैच होने वाला है वो इसका अभी दस घंटा लेट है। तो अभी आप लोग के लिए वीडियो बना के दे देते हैं, तो आप लोग अच्छे से टीम को अच्छे से लगाइएगा। और चलिए डीपली एनालिसिस के साथ आप लोग को यह टीम जो है कौन सा टीम लगाएंगे जो आप लोग को बेनिफिट होने वाला है। तो चलिए डीपली एनालिसिस करते हैं, पिच रिपोर्ट जानते हैं और पिच वेन्यू जानते हैं और प्लेइंग इलेवन क्या होने वाला है वो देखने वाला है कि की प्लेयर कौन। दोस्तों बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। तो डीटी डीटी और वर्सेस केपी केपी वुमेन्स के जो होने वाले मैच है उसका जो होता है आ, मतलब प्लेइंग इलेवन क्या होने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं। तो पहले मैं डीटी का देखता हूं, तो चलिए डीटी का देखिए, मायनी पेंग जो होती है वो फर्स्ट में ओपनिंग आएगी और उसके बाद उसके साथ साथ में उसके साथ में कल्पना चौथल आएगी, उसके बाद थर्ड में आएगी हेमंत एच एम शेखा सेखिया, उसके बाद आएगी, पढ़ सकते हैं यहाँ पे किसका किसका है। यहाँ पे प्लेइंग इलेवन डीटी की टीम से है। और उसके बाद देखते हैं केपी की टीम से पहले ज्योति यादव, उसके बाद अर्चना धुत्ता, उसके बाद जनवी पांडव कैप्टन जो है ये थर्ड में आएगी और ज्योति जो होती है वह कीपरिंग के साथ साथ ओपनिंग आएगी। तो चलिए इसके तो प्लेइंग इलेवन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे किस किस तरह प्लेइंग इलेवन होने वाली है डीटी और पी केपी की टीम से। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं डेट और मैच वेन्यू पिच रिपोर्ट कैसे होने वाली है। तो पहले देखते हैं डेट जो होती है सैटरडे मार्च पाँच मार्च 2022 को होने वाले टाइम जो है आठ बज के तीस एम पे होएगा। तो मैच वेन्यू देखिए, तो ये जो मैच वेन्यू ग्राउंड है, क्रिकेट ग्राउंड जो होता है गुवाहाटी इंडिया, गुवाहाटी हो गुवाहाटी में होगा। तो पिच रिपोर्ट की बात करें तो पिच रिपोर्ट जो है स्कोरिंग होने वाली है, जो एवरेज स्कोर हो सकता है एक से छः तक एवरेज स्कोर हो सकता है। और बात करते हैं वेदर रिपोर्ट की बात करें तो वेदर रिपोर्ट जो है क्लीन रहेगी और उसके बाद कोई चांस नहीं है रेन की और वर्षा की होने वाले कोई चांस नहीं है। तो यहाँ पे वेदर कहे तो बात तो वेदर ठीक है। उसके बाद पिच रिपोर्ट जो है ये भी स्कोरिंग मामले में एक सौ छः बहुत ही अच्छा है और आ, कही जा सकती है कि यहाँ पे बैटल को चांस बैट बैटिंग वाले को चांस मिल सकती है अच्छा परफॉर्मेंस करने के लिए। तो आप तो चलिए उसके बाद देखते हैं आगे लेते हैं की प्लेयर फ्रॉम डीटी वुमेन्स के टीम से। तो की प्लेयर कौन होने वाली है, तो देखिए मैनी पेंग जो होती है की प्लेयर होने वाली आप लोग के लिए बन सकती है और कल्पना चौथर की प्लेयर हो सकती है, हेमलता पेंग ये भी हो सकती है, शांति राय जो कि बॉलिंग करती है और निवेदिता बरुआ ये भी बॉलिंग करती है, अर्पणा कर्मंग।
कर्माकर, ये भी आप ये की प्लेयर ले सकते हैं डीटी की टीम से। देखिए डीटी टीम से जो है पलड़ा भारी है, क्योंकि जो जो पाँच मैच से आ रही है, पाँच मैच से दो दो मैच शुरुआती में हार के आई है और तीन मैच मैच लगातार जीतती आ रही है। उसके बाद देखिए पी केपी की बात करें, केपी के जो है जो चांसेस है इस यहाँ पे डीटी के मुकाबले कम है, क्योंकि केपी जो अभी जो पाँच मैच से चार मैचेस लगातार हार के आई है और एक मैच अभी जो जीत के आई है, जो कि टॉस जीतने के बाद ये जीती है। तो चलिए पहले आप की प्लेयर देखते हैं। तो देखिए केपी की टीम से बात करते हैं तो ज्योति देवी ज्योति देवी एक एक जो है कीपरिंग, कीपर करेगी और उसके साथ साथ ये ओपनिंग जाएगी और यहाँ पे की प्लेयर आप लोग के लिए बन सकती है, क्योंकि ये जो है अच्छी बैट्समैन मानी जाती है। उसके बाद देखिए अचरा धत्रा और उसके बाद देखिए जिनवे पांडो कारबी भागटा एंड नी, नीलाखी भोरा एंड रूपेश्वरी एंड सिखिया। तो आप यहाँ पे ये जो है यहाँ पे ऑलराउंडर को आप तो मिस मत ही कीजिएगा, ये मेरा मानना है, क्योंकि यहाँ पे ऑलराउंडर और अच्छा चलती है और बॉलिंग नहीं चलेगी तो बैटिंग अच्छा कर लेती है। उसके साथ साथ देखिए बेस्ट परफॉर्मेंस फ्रॉम डीटी की टीम से देखिए बेस्ट परफॉर्मेंस जो करती है वहाँ डीटी की टीम से, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तो मयंक पहले पेंग जो होती है ये अच्छा करेगी और कल्पना चौथल और S M Sikhiya and Hemlata Peng and P versus ये जो अच्छा कर लेगी यहाँ के डीटी की टीम से। दोस्तों आ, आ, आप डीटी जीतने की चांस है साठ से पैंसठ परसेंट जीतने के चांस डीपी की डीटी की टीम से है और केपी की टीम से भी। तो यहाँ पे बेस्ट परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं यहाँ पे केपी की टीम से ज्योति देवी आचार दाता। तो चलिए अब यहाँ पे देखते हैं आप फाइनल टीम जो है कौन बनेगी। दोस्तों उससे पहले तो आप यह भी कैप्टन और वाइस कैप्टन चॉइस करना जो है उस वह भी देख लीजिए। तो कल्पना चौथल जो है, ये कल्पना चौथल को आप वॉइस कैप्टन के और या कैप्टन के रूप में आप बना सकते हैं। और शांति रानी जो कि बॉलिंग एकदम बेहतरीन करती है और यहाँ पे इसका क्रेडिट भी अच्छा है और पॉइंट बहुत ज़्यादा दे रही है। और उसके बाद देखिए नवेतिया भरुआ की इसका भी आप ले सकते हैं पॉइंट, इसका इसका बना सकते हैं कैप्टन, कैप्टन इसको बना सकते हैं। अन आचाना धुत्ता को यहाँ पे आप बैटिंग करती है, इसका भी बना सकते हैं वॉइस कैप्टन या कैप्टन। तो अब अगर आप यहाँ पे मल्टीपल ले जा रहे हैं तो इसको सभी को मल्टीपल के रूप में आप एक एक करके बना सकते हैं और जितने की चांस आप लोग को ग्रैंड लीग में ज़्यादा हो हो सकती है। देखिए यहाँ पे जिनमें पांडव की यहाँ पर इसको भी बना सकते हैं कि ये जो है दोनों ऑलराउंडर है और यहाँ पे नीलखी बोरा यहाँ पे इसको भी आप कैप्टन और वॉइस कैप्टन के रूप में ले जा सकते हैं। तो चलिए आप फाइनल टीम की ओर चलते हैं और।
यहाँ पे कीप, कीपर की। तो पहले आप लोगों को बात करते हैं कीपर की। यहाँ पे बात कर लेते हैं कीपर। कीपर में कौन सा बेस्ट चॉइस रहेगा? तो देखिए आप यहाँ पे एक ज्योति देवी और एम मोनी सिखिया जो है, सिखिया ये दोनों बेस्ट चॉइस है आप लोग के पास। देखिए ये भी पॉइंट अच्छी दे रही है और ये दोनों पॉइंट अच्छी देती है। और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं आ, कौन सा आप लोग के लिए बेस्ट होने वाले हैं। दोस्तों मेरा मानना है कि अगर यहाँ के यहाँ देख लेते हैं केपी का टीम से अगर बैटिंग आती है, बैटिंग आते हैं तो आप यहाँ पे ज्योति देवी के साथ चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बोर्ड ज्योति देवी जो है कीपरिंग के साथ साथ ये फर्स्ट ओपनिंग बल्लेबाजी करती हैं तो अच्छे नज़ारा दे दे सकती है। अगर आप डीटी की टीम से डीटी की टीम टॉस जीतती है और पहले बल्लेबाजी करती है तो यहाँ पे मोनी को ले जा सकते हैं, आप मोनी के साथ जा सकते हैं कि क्योंकि ये जो है सेकंड बल्लेबाजी के रूप में ही जाती है और अच्छा स्कोर खड़ा कर सकती है, तो आपका बेस्ट चॉइस होगा। तो यहाँ पे अगर केपी की टीम से आएगी तो यहाँ पे जे जे डी का यानी कि यहाँ पे इसको ले जा ले जा सकते हैं और इसके साथ अगर डीटी की टीम का बल्लेबाजी आती है तो आप इसको साथ ले जा सकते हैं। अभी फ़िलहाल हम यहाँ पे जे देवी के साथ जा रहे हैं और उसके बाद फाइनल टीम तो अभी बताएंगे। फाइनल टीम जो अब चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं वहाँ पे और फाइनल टीम आप लोग को दे दे दिया जाएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं बात करते हैं यहाँ पे बेस्टमैन के रूप में। बेस्टमैन के कौन होने वाले हैं, मोस्ट पिक बेस्टमैन कौन होने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो है एम पैंग जो है ये मस्ट मस्ट यहाँ पे आप लोग को हो जाएगा और ये जो है इसको ले जा सकते हैं और ये धत्ता इसको साथ ले जा सकते हैं और यहाँ पे जी जर्मन इसको भी ले जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे तो यहाँ पे एम पैंग जो होती है ये फर्स्ट बल्लेबाजी के रूप में आती है और अगर डीटी की टीम अगर फर्स्ट बल्लेबाजी कर लेती है तो आ, मेरा मानना है कि एम पैंग जो है अच्छा रन खड़ा कर सकती है, तो आ, आप इसको ले जा सकते हैं और वॉइस कैप्टन कैप्टन को इसको बेस्ट चॉइस हो सकता है। तो यहाँ पे यहाँ पे ये जो है बेस्ट आप लोग को चॉइस है, इसको मत ही छोड़िएगा एम मैंग को। और उसके बाद देखते हैं डी टी डी टी की टीम से, तो यहाँ पे एम मैंग जो है यहाँ पे बल्लेबाजी के रूप में आप लोग ले सकते हैं। उसके बाद देखते हैं केपी की टीम से बेस्ट दोस्तों यहाँ पे ये धुत्ता को आप ये जो है ये धुत्ता जो है ये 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 जो है यह ज्योति देवी के साथ ओपनिंग करती है और ये आप लोग को बेस्ट चॉइस हो जाएगा। और जी जर्मन जी बर्मन जो है ये जो है सिक्स नंबर पे जाती है, ये सिक्स नंबर पे जाती है। और उसके बाद आप यहाँ पे बेस्ट इसको भी ले सकते हैं क्योंकि इसको कैप्टन मान लो यहाँ पे आगे भेज सकती है। और उसके बाद ये पी शिखा जो सिखिया जो है ये चार नंबर पे बेहद बहुत ही बल्लेबाजी कर सकती है तो आप इसके साथ भी जा सकते हैं, पी सिखिया के साथ जा सकते हैं। अगर अगर मान लीजिए इसके केपी की टीम से बल्लेबाजी की करने का फैसला आता है तो आप केपी यहाँ पे पी सिखिया के पास ले जा सकते हैं। मल्टीपल टीम बनाते हैं तो इसको भी ग्रैंड लीग में तो छोड़ना ही मत छोड़ना, ये आप लोग के लिए की प्लेयर हो सकती है। तो चलिए फाइनल अभी तो हम जाएंगे जी बोरमैन के साथ और उसके बाद देखिए यहाँ पे एच एच पेंग, ये तो आप लोग को बेस्ट है। और यहाँ पे देखिए जी पांडो जी पांडो ये कैप्टन है केपी की टीम से और ये सेकंड राउंड में ये जाती है, सेकंड बल्लेबाजी के रूप में ये जाती है और अच्छा रन खड़ा भी करती है। उसके बाद आप यहाँ पे इसको या इसको इसके साथ जा सकते हैं के चौथल और उसके बाद एन बोरल के साथ। अगर मान लीजिए यहाँ पे यहाँ पे अगर इसका बल्लेबाजी आती है केपी की टीम से, केपी की टीम से बल्लेबाजी आती है तो आप इसके साथ ले जा सकते हैं के चौथल के पास और एन बोरल के पास। अगर केपी टॉस बैटिंग यानी बॉलिंग करती है तो आप बोरल एन बोरल के साथ जा सकती हैं। अभी फ़िलहाल हम एन बोरल के साथ जाते हैं, उसके बाद अपडेट के बाद आप लोग को पता चल जाएगा किसके साथ जाएंगे। और ये चार जो है मस्ट पिक गेंदबाज के रूप में ये आप लोग को ग्रैंड लीग जिता सकती है। तो आप यहाँ पे इसको छोड़ के आप इसके भी साथ जा सकते हैं। ये क्रमांकम का अगर डीटी की टीम बॉलिंग करेगी तो ये क्रमांकम के साथ जा सकते हैं आप। आप लोग को फाइनल टीम मिल जाएगी तो कोई चिंता करने की बात नहीं है। अगर डीटी और यहाँ पे केपी की जो डीटी की टीम पहले बल्लेबाज यानी कि मान लीजिए डीटी की टीम बॉलिंग करेंगे तो आप ए क्रमांकम के साथ जा सकते हैं और अगर केपी की टीम बॉलिंग करेगी तो के भक्ता के साथ आप जा सकते हैं। तो तो दोस्तों आप लोग अभी फ़िलहाल मैं के भक्ता के साथ जा रही हूँ, जा रहे हैं। तो उसके बाद फाइनल टीम आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। दोस्तों आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा। और
आप लोग के लिए बेस्ट चॉइस हो सकता है और आप लोग का भी मन में हो जो होगा आप चुन सकते हैं। ये नहीं कि ये इसी वीडियो पे आधारित आप बना सकते आप लोग को बताएं कि आप लोग को कैसे बनाना है तो पे तो आप लोग ये आप बना सकते हैं। और यहाँ पे प्रीव्यू कर सकते प्रीव्यू करके आप लोग को दिखा देते हैं। तो कुछ इस प्रकार है प्रीव्यू, तो आप देख सकते हैं प्रीव्यू आप लोग का। तो आप लोग का
और ऐसे वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों, ये जो गलती सलती होगा माफ़ भी कीजिएगा। तो जय हिंद, जय भारत। अच्छे से खेलिएगा और विनिंग ज़रूर होगा, एक दिन एक विनिंग ज़रूर कीजिए।